प्रधार्मंत्री मोधी की अगुवाई में आज सुवेधस विज्जे बीज़पी केंद्रे चुनाव समीती की एहम बैठेक विधान सवजणाव के लिए उमीदबारों के नाम पर अंतिम मुहन लगी बीज़पी केंद्रे चुनाव समीती की बैठेक में आमिच शा, सीम योगली, सुनील बंसर, सुतंद्र देव सिंख समेट तमाम नीता मुझूद रहीए कोरोना सक्कम में तिज्रेपी नड़ा, राजनाथ सिंग, नितिन गड़करी और आधा मोहन सिंग, वीडियो कॉन्सिंग से जुडएगे यूपी में पहले और दूसरे चरण की विधान सभा चुनाव के लिए समाजबाधी पार्टी, गडबंधन की उमीदवारों के लिस्ट आज शाम तक जारी कर सकती है, किसको मिलेगा टिकेट, किसका गिराव विकेट रहेगी, सब पे नसर पज़ाब चुनाव के लिए उमीदवारों पर आज शाम कॉंग्रस के इंद्रे चुनाव समीती की एहम बैथक पहले लिस्ट पर मुहर लगने की उमीदवारों पर आज मंधन चर्चा के लिए दिली में सुबे 11 बज़े कॉंग्रस की स्क्रीनिंग कमिटी की एहम बैथक हो पश्मी यूपी के किसानों को साधने में जुटी शिवसेना, पार्टी नेता संजर राउत, आज दोपह मुझजफर नगर में किसान नेता राकैश टिकेट से मुलाकात करेंगे देश में कोरोना संकत पर पिये मोधी का मन्थन, आज शाम सारे चार बज़े प्रधान मंतरी सबे मुखी मंतरियों के साथ कोरोना के हालात और नए वेरिंटो मिठोन पर वर्च्वल समीक्षा करेंगे प्रियागराज में 14 जन्वरी से शुरू होने वाले माघ मेले पर आज इलाहबाद हाई कोट में एहम सुनवाई याच्रका में कोरोना की बढ़ते संकत के बीच माघ मेले के आयोजन पर रोक लगाने की मांगी गई है आज 2 लाकी पार जा सकता है कोरोना का अंकड़ा कल एक दिन में तकरिबन 1,95,000 कोरोना संक्रमत पाए गए 442 लोगों की मौत भी हुई केंद्रे स्वास्त मंत्राले ने कहा जिन लोगों को कोरोना की लक्षन नहीं है उनको टेस्ट कराने की जरूरत नहीं घर में कौरुंटीन का समय भी अब साथ दिन स्वास्त मंत्राले की मतावित पूरी दुनिया में ओमिक्रोन के 115 लोगों की मौत भुई है भारत में अब तक सिर्फ एक की पुष्टी स्वास्त मंत्राले ने कहा कोरोना के सबसे ज़्यादा केसे महराश्टों से आ रहे ओमिक्रोन को लेकर नीती आयो की च्रेत आवनी कहा ओमिक्रोन के संकर्मन को ना माने सिर्फ सर्दी और जुकाम इससे बड़ा नुकसान भी संभब साब्धानी बढ़ते हम हमेशे मास्क पहन के रखें हाथ धुए सैनिटाइज करें दोगज की दूरी बना कर रखें और समय पर अपने ठीका कराएं दिली में लगातार बढ़ रहे हैं कोरोना की केसेज 26 घंते में 27,501 के सामने आए 40 मरीजों की मौद भी हुई दिली में पुलिस वालो पर कोरोना की मार पिछले 12 दिन में 1700 से ज़ादा पुलिस कर्मी संभमित पाए गए पुलिस मुख्याले में लगाई जा रही है बूस्ट दोस प्रब कुछ और जरूरी खबरे आपको बता देते हैं फटाफट अंदाज में उमई में एक दिन में करीब साड़े 16,000 नए कोरोना की केस रिपोर्ट हुए साथ मरीजों की जान गई पॉने 15,000 लोग इलाज के बाद ठीक भी हुए मैं में घटे कोरोना के केस पर महराश्टो कोविट टास्क फोर्स का दावा इसका मतलब यहां कोरोना की तीसरी लहर खत्म होने के वह है कोरोना की वैक्सीन बनाने वाली कंपनी भारत बार्चक का दावा को वैक्सीन का बूस्टर और डिल्टा वारियन पर भी कार करता कोरोना संक्रमन के बाद अस्पताल में भरती लता मंगेशकर खत्रे से बाहर अब भी आईस्यू में हैं डॉक्टरों के मताबिक दस से बारा दिन निगरानी में रखेंगे लता को निमोनिया भी हुआ है पंजाब के पूर्ग सीम कैप्टर नमरिंदर सिंग कोरोना संक्रमें तुन में हलके लक्षन दिखे नई पार्टी पंजाब लोग कॉंग्रिस बना कर प्रचार कर रहे थे कैप्टर करीब 89 साल कहें कैप्टर परश्री मंगाल के सीम अमता बैने जी ने गंगा सागर मेले का उधगाटन किया बोलिंग कोविट पोटोकॉल का कड़ाई से पालम करें जरूरत पढ़ने पर पुलिस की मदद लें प्रियाग राज में माग मेले में कोरोना संक्रमन का खत्रा और बढ़ा चार लोगों की रिपोर्ट पॉजिटिव आई मेले में अब तक 11 लोग संक्रमन यूपी के सीम योगी आदितनाथ आयुध्या से लड़ेंगे विधान सबा चुनाव सुत्रों के मताबिक बीजेपी कोर ग्रुप की बैचक में फैसला आधिकारी कैलान बाकिये मतोरा सीट से चुनाव नहीं लड़ेंगे सीम योगी श्रीकान सर्मा को ही मिलेगा टिकट कुछ मौझूदा मंत्रियों की सीट बढ़ ली जा सकते यूपी में सीट मटवारे को लेकर अमित शाह के साथ अनुर्प्रिया पटेल और आशीश पटेल की बैठक सुथ्रों के मताबिक सीटों पर बीजेपी के साथ अपना दल और निशाद पार्टी की सहमती बने सौमी परसाद मौरे के बाद यूपी के वन और परियावरन मंत्री दारा सिंग चौहान का इस्तिफा मैं लड़ता रहा और इसके बाद भी जब उनको नए नहीं मिल पाया आहत हो करके मुझे फैसला लेना पड़ा साथ मौरे जी साथ आए हमें खुशी है उनके साथ और साथी भी आए हैं आज दारा सिंग चौहान जी भी स्वाजवाधी पार्टी के साथ खड़े हो रहे हैं तो मुझे खुशी है इस बात की योगी के बागी मंतरी दारा सिंग चोहान के साथ अखिलेश यादव ने होटो जारी की बोले दारा सिंग का समाजवादी पार्टी में स्वागत सबकु समान सबकु स्थान योपी के डिप्टी सीम किश्र पुसाद मौरे ने ट्वीट किया लिखा दारा सिंग अपने फैसले पर पुनरविचार करें दूपती हुई नाव पर सवार होने से नुकसान होगा योपी के मंत्री नंद गोपाल नंदी का दारा सिंग पर निशाना कहा पांच साल कैबिनट का हिस्सा रहे लेकिन कभी पिछडों और दलितों की उपेक्षा पर एक शब्द बोलते नहीं सुना जनता ऐसे अब सर्वादियों को माकूल जवाब देगे यूगी सरकार में मंत्री पत्रे स्तीफा देने वाले स्वामी पुसाद मौरे का ऐलान 14 जनवरी को समाजबादी पार्टी में होंगे शामिल और लोग की होंगे साथ 14 जनवरी को आप उस दिन देखेंगे जो भी जवाइन करेगा उसके चेरे आपकी शामिले आएंगे बीजेपी से पकावत करने वाले स्वामी पुसाद मौरे के खिलाफ कूर्ट से वारंट जारी विवादित बयान देने के साथ साल पुराने केस में वारंट जारी हुआ 14 जनवरी को पेश नहीं हुए तो वारंट फिर हुगा जारी विजेवी नेता रीता भोगुन अजूशी बोली पाठी को स्वामी पुसाद मौरे को मनाना चाहिए अभी सत्य है कि बहुत जमीनी नेता है और बहुत ही प्राक्टिकल नेता भी है उनको जहां तक जंग्यान में आया है उनसे हमारे वरिश नेतागन चर्चा भी कर रहे हैं बात भी कर रहे हैं उनको रोकना चाहिए एबीपी निउस सीवोटर के सर्वे में 47 फीजदी लोगों ने कहा स्वामी पुसाद मौरे के जाने से बीजेपी को कोई असर नहीं पड़ेगा 40 फीजदी लोगों की रहे मौरे के जाने से असर पड़ेगा आई एब कुछ और खबरे देखते हैं पटापट अंदाज में यूपी के बदोई से बीजेपी विधायक रविद्ध नुनाथ रिपाठी बोले मेरी लेटर पैट का स्थिमाल कर मेरे स्थीपी की साज़िश रची गई मैं तो बीजेपी के साथ हूँ यूपी में बीजेपी ने बाके दलों में लगाई सेंध एसपी की विधायक हरी ओम यादव और पूर विधायक धर्मपाल सिंग बीजेपी में शामिल कॉंग्रस की विधायक नरेश तैनी भी बीजेपी में आए स्पी चोड़ने वाले हरियों यादव मुलायम सिंग के रिष्टदार है हरियों यादव की अखिलेश चाचा राम गोपाल यादव से नहीं बनती है जो सम्मान हमें सफ़ा में मिलना चाहिए वो नहीं यूपी में सीड बटवारे के लिए अखिलेश का डबल डोज वाला फॉर्मिला सहयोगी दलो के कई नेता स्पी के चिनाव चिन पर लड़ेंगे जहन चौड़ी की पार्टी को 26-30 तो ओम प्रकाश राजवर को मिल सकते हैं 8-10 सीपे समाजवादी पार्टी NCP के लिए बुलन शहर में अनूप शहर और DMC के लिए मिर्जपुर सीट छोड़ेगी अनूप शहर से NCP के के शर्मा और मिर्जपुर से TMC के रली तेश पतीतर पार्थी लड़ेंगे चिनाव कॉंग्रेस शोड़कर समाजवाती पार्टी में शामिल हुए इमरान मसूद अकलेश आदर से की मुलाका अकलेश जी से परदेश को परदेश के अंदर सरकार बनाने की बात करना है और क्या करना है अकलेश जी को समर्दन देने के लिए यूपी के चनावी मैदान में उतरेगी शिव सेना संजी राउद बोले 50 से 100 सीटों पर लड़ेगी शिव सेना मदभेत भुलाकर सबको साथ आकर यूपी को बचारा चाहिए चनाव से पहले उत्रकंड कॉंग्रेस में खटपड कॉंग्रेस ने पूर प्रदेश अध्यक्ष किशोर उपाध्याय को पार्टी के सभी पदों से हटाया पार्टी विरोधी गतिविद्योकारो दूसरे दिन के खेल के बाद रोमांचक मोर पर केप टाउन टेस्ट मैच पहली पारी में भारत को 13 रनों की लीड दिन के खेल खत्म होने तक दूसरे पारी के 57 रन को जोड़ कर पूर 70 रनों की लीड हाथ में हैं 8 विकेट विराट और पुजारा नौट आउट केप टाउन में खेल के दूसरे दिन दर्शिन अफरीका पहली पारी में दसु दसरों पर ओल आउट जस्पीद बुम्राश चादर लिए 5 विकेट भारती गेन पाजों में श्यादव और मुहमज शमी को दो-दो विकेट मिले वहीं शादुल ठाकोर ने एक विकेट लिया दशिन अफरीका के कीगन पीटरसन से पस्यादा बहत्तरन मनाया बेंगलूरू में प्रो कबड़ी लीग में हर्याना स्टिलर्ज और यूपी योध्धा के बीच बेहत रोमांचक मुकाबला 36-36 अंकों की बराबरी पर रहा मैच इस ट्रॉ के बाद अंक तालिका में छटे स्थान पर हैं यूपी योध्धा यूपी यूध्धा का प्रमक प्रायो जग है एविपी न्यूज दिल्ली में इंडिया ओपन बैड मिंचन में साइना नहवाल ने जीत के साथ अभियान शुरू किया साइना की विरोधी स्वाबी कोवा दूसरे गेम की शुरुवात में चोट के कारण मुकाबरे से हुई बाहर बॉक्सिंग में ओलंपिक कास से पदक विजेता लवलीना बुर्गोहिन को असम पुलिस में डियस्पी बनाएं गया लवलीना बोली देश की सेवा करने का मौका विला असम पुलिस में रहके मैं हमारा देश का सेवा भी कर सकते हूँ लेकिन मेरा में नेम होगा कि मैं स्पोर्ट में ही रहोंगे स्पोर्ट में रहके मेरा द्यूटी होगा ट्रेनिंग करना और ट्रेनिंग करके मेरा मैडल राना ही मेरा द्यूटी होगा उत्राखन में यमनोत्री धाम में बर्वारी में बदला मौसम में मनोत्री धाम के मंदिरों के आसपास 4-5 पीट मोटी बर्थ जमी लद्दाक में लगातार गिर रहा है तापमान द्रास में मंगलवार की राथ तापमान माइनस 27 से नीचे पहुचा ले में भी तापमान माइनस 14 तक गिरा ABP News आपको रखे आगे